और एकदम दिल्ली से हमारे साथ आज कमाई के अड्डे में शुरुआती सत्र में आपको जुड़ते हुए दिखेंगे लक्ष्मण रॉय साहब। सरकार ने एक बहुत अहम कदम उठाया है नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन का, और उसमें कई सरकारी कंपनीज में आपको नया निवेश और नई धड़कन आती हुई दिख रही है। लक्ष्मण जी, अब आपके पास खबर है रियल एस्टेट स्पेस से nbcc पर।
वाकई ये दरअसल खबर nbcc को लेकर कह लें या फिर दिल्ली वासियों को लेकर कह लें ज्यादा बेहतर होगा। दिल्ली वासियों के लिए अच्छी खबर यह है कि सरकार ने एसेट मोनेटाइजेशन प्लान के तहत कई सारी कॉलोनी को आइडेंटिफाई किया, पहचान किया, जिसको एसेट मोनेटाइजेशन करके उस कॉलोनी को रीडेवलपमेंट किया जाएगा। इसमें दिल्ली की कॉलोनी में सरोजनी नगर, नौरोजी नगर, नेताजी नगर, श्रीनिवासपुरी, मोहम्मदपुर, कस्तूरबा नगर, इन सारी कॉलोनी के रेजिडेंशियल कॉलोनी वहां पर है, आप गए होंगे वहां पे, तो वहां पे रेजिडेंशियल कॉलोनी का रीडेवलपमेंट होगा। इस पे करीब बत्तीस हजार दो सौ छिहत्तर करोड़ रुपए के निवेश का अनुमान है। और इसके अलावा घिटोरनी में भी ऐसे ही कॉलोनी की पहचान की गई है जहां पर रेजिडेंशियल और कमर्शियल दोनों तरह का रीडेवलपमेंट किया जाएगा और इसमें पंद्रह हजार करोड़ रुपए के निवेश का अनुमान है। और रही बात nbcc की, तो मुझे याद इसलिए आ रहा है nbcc का नाम क्योंकि जब आप All India Institute of Medical Science के चौराहे से गुजरेंगे आईएनए मार्केट होकर के, अगर आप दिल्ली में रहते हो तो देखिएगा लेफ्ट हैंड साइड में बड़ी अच्छी बिल्डिंग बनाई गई थी, वो भी मोनेटाइजेशन करके बनाई गई थी और वो भी nbcc ने बनाया था। हालांकि ये पूरी प्रक्रिया में सरकार की कोशिश ये है कि लैंड को पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के आधार पर डेवलप किया जाए। एक एसपीवी को लैंड पहले ट्रांसफर कर दिया जाएगा, वो एसपीवी ओपन टेंडर बुला करके जो कंपनी सबसे सस्ता बिड करेगी, कम बिड करेगी, उसको बोली सौंपेगी और उस कॉलोनी को रीडेवलप करेगी।
लक्ष्मण जी, जरा आप हमारे साथ बने रहिए। nbcc का मॉडल मैं जरा बाद में उस पर ध्यान दूंगा। इस वक्त आपके सामने जो स्टॉक है वो लगभग सवा तीन रुपए ऊपर ट्रेड करता हुआ दिख रहा है। राहुल शर्मा साहब हमारे साथ जुड़े हैं जेएम फाइनेंशियल वाले। राहुल जी, 200 डीएमए से एक बाउंस आपके सामने सरकार के इन कदमों के बाद, बताइए nbcc आपको चार्ट्स पर कैसा लगता है?
जी हाँ, देखिए nbcc जैसे आपने ठीक पकड़ा कि 200 दिन के मूविंग एवरेज से यहाँ पर एक बाउंस बैक दे रहा है। बहुत ही इंपॉर्टेंट एवरेज है, तकरीबन दिसंबर 2020 से ये एवरेज टूटा नहीं है और स्टॉक में आज अच्छे वॉल्यूम्स का बाइंग देखने मिली है। टेक्निकली इसका जो सेटअप है काफी इंप्रूव हुआ है और मेरे हिसाब से यहाँ पर स्टॉक अपने 20 दिन के मूविंग एवरेज यानी कि 48 49 की ट्रेजेक्टरी में जाने की पूरी कोशिश करेगा। मेरे हिसाब से 42 के स्टॉप लॉस से यहाँ पर लॉन्ग व्यू बना, लॉन्ग व्यू में बने रहे और मुझे लगता है कि एक बार 48 49 का अटेम्प्ट यहाँ पर बिल्कुल होना चाहिए nbcc में।
चलिए, अब आपको पब्लिक पार्टनरशिप पर जहां पर nbcc काम करता हुआ दिखता है वो उस पर एक नज़र डालिए। सरकारी रियल एस्टेट कंपनी है जो आपको सरकार का रियल एस्टेट डेवलप करती हुई दिखती है और वो सरकारी कंपनीज ही खरीदती हैं। दिल्ली के कुछ हिस्से जहां पर पुरानी रेजिडेंशियल कॉलोनीज थी, जी हाँ, किदवई नगर, सरोजिनी नगर, उन सब का आप फेरबदल होते हुए देख चुके हैं पिछले पाँच साल में।
किदवई नगर जैसे हो गया।
तो यहाँ पर लैंड NBCC को सरकार देती है, NBCC उस पर कंस्ट्रक्शन करवाती है और NBCC ही सरकारी कंपनीज को वो लैंड बेचती है।
देती है। हाँ।
वीरेंद्र जी।
शैली, इस खबर के साथ मुझे ना 2017 से पहले की पीरियड की याद आ गई, जो कि NBCC का गोल्डन ईरा था।
जी। जी।
ये 2017 में जब आम्रपाली इनके पास आया तब से स्टॉक थोड़ा सा अगर आप देखें चला गया था हैमरिंग जोन में।
जी। जी।
अदरवाइज ऐसी खबरों पे NBCC हमेशा बहुत स्ट्रांगली रिएक्ट करता था।
चलिए, फिलहाल भी आपके सामने 9% ऊपर है। लक्ष्मण जी, आप कुछ इसमें कुछ और टिप्पणी ऐड करना पाए चाहेंगे? ये जो पाइपलाइन इंफ्रास्ट्रक्चर की है जिसमें 6 लाख करोड़ रुपए जोड़ने हैं सरकार को सन 2024 सन 2025 तक, ये उसका अहम हिस्सा है।
बिल्कुल आपने सही कहा, ये सन 2024-25 तक यानी अगले चार साल का अहम हिस्सा है और इस चार साल के भीतर जो मैंने एसेट किया आपको मैंने वो मोनेटाइज किया जाएगा। और इसके पीछे असली मकसद ये है कि हम कॉलोनी तो रीडेवलप करेंगे लेकिन सरकारी खजाने से पैसा नहीं देंगे। दरअसल जो सरकार के पास संपत्ति है उसी संपत्ति को हम मोनेटाइज करेंगे और यही पूरे नेशनल मोनेटाइजेशन प्लान का एक अहम मकसद भी है और उसी के तहत इन सारी कॉलोनी का रीडेवलपमेंट किया जाएगा। और रीडेवलपमेंट करने के बाद मुझे लगता है शैल जी की दिल्ली में कई सारे मौके आएंगे, नए फ्लैट्स वगैरह बनेंगे। हालांकि कई तो अधिकारियों के इलाके हैं, वैसे आम लोगों के लिए पता नहीं कितने मौके आएंगे वहां पे।
जी, तो दिल्ली का जो दिल है, सेंट्रल दिल्ली, वीरेंद्र जी, वहां पर भी आप कई कॉलोनीज बनते हुए देख रहे हैं।
हम्म, सेंट्रल दिल्ली।
और ये 50 साल पहले जब आप समझिए कि मिनिस्ट्री सेटअप करती गई थी तो ये ब्यूरोक्रेट्स के लिए कॉलोनीज बनाई गई थी और वो दो फ्लोर के मकान हुआ करते थे।
हम्म, हम्म, ब्यूरोक्रेट्स के लिए थी।
वीरेंद्र जी, कई फ्लोर्स में आप ड्राइंग रूम में क्रिकेट भी खेल सकते हैं, इतने बड़े बड़े फ्लैट थे।
हम्म,
मैं बता रहा हूं आपको क्योंकि बचपन अपना वहीं बीता।
जी।
और अब उन सब कॉलोनीज को आप रीडेवलप होते हुए देख रहे हैं। जितनी भी साउथ दिल्ली, सरोजनी नगर, नारोजी नगर की जो कॉलोनीज हैं, उन सब का फेरबदल आप ऑलरेडी होते हुए दिख चुके हैं।
हम्म,
वहां पर अब लैंड यूटिलाइजेशन हो रहा है मल्टी स्टोरीड बिल्डिंग्स की तरफ और सारी की सारी चीजें आपको सरकार बनाती है, सरकार बेचती है और सरकार ही खरीदती है, तो इसमें रिस्क नहीं होता।
हम्म, और वो बसे हुए शहर को ढक के काम करने की कला NBCC के पास ही है, आप यकीन मानिए।
जी जी, चलिए, तो ये आपके सामने बहुत बढ़िया खबर आती हुई दिख रही है लक्ष्मण जी की तरफ से।
चलिए NBCC.
और जो पूरा, लक्ष्मण जी, कितने पेज का डॉक्यूमेंट है जो नेशनल मोनेटाइजेशन प्रोग्राम है?
ये दरअसल दो वॉल्यूम में बनाया गया है और उसमें से हर एक वॉल्यूम जो है करीब सवा सौ डेढ़ सौ पेज का है।
जी,
हालांकि मैं सुबह से उन्हीं सारे डॉक्यूमेंट को पढ़ने में लगा हूं। जब भी मुझे लगता है कि अपने दर्शकों के लिए कुछ काम की खबर है तो उस डॉक्यूमेंट से निकाल के लाता हूं।
ये लक्ष्मण जी उसको खंगाल रहे हैं, जैसे आप अपने गांव में गंगा जी में कभी बैठते हैं तो नीचे से खंगालते हैं उसमें से रेत, तो खबरें आपको आती हुई दिखेंगी। और इस खबर को बाजार सलाम करता हुआ NBCC दिन के उच्चतम लेवल पर आपके सामने स्क्रीन पर।